नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज है 19 सितंबर और आज के जो प्रमुख समाचार हैं आपके करियर से संबंधित, आ, उनके प्रमुख बिंदु हैं कि UPPCS से जो 16 तारीख को परीक्षा आयोजित हुई थी व्यायाम प्रशिक्षक, आ, उसके जो प्रश्न पत्र हैं वो वेबसाइट में अपलोड कर दिए गए हैं और उसके साथ में ही दोस्तों आंसर की भी। तो आप लोग जो है आ, अपनी जो ओ एम आर की कार्बन कॉपी है उससे आप अपना आंसर मिला सकते हैं और ये आइडिया लगा सकते हैं कि आपके कितने प्रश्न सही हैं। फिर दोस्तों जो अगली खबर है वो है कि डी एल एड 2017 तो, तो कि उसका रिजल्ट कब तक आ सकता है। फिर दोस्तों पी सी एस परीक्षा जो 2016 वाली है मुख्य परीक्षा, आ, उसके परिणाम की बात करेंगे। और, और दोस्तों परिवहन विभाग में जल्दी ही बम्पर भर्ती होगी ड्राइवरों की और कंडक्टर यानी चालक और परिचालक की बहुत जल्द एक भर्ती होने जा रही है। फिर दोस्तों अगली जो प्रमुख खबर है जिसके बारे में आप लोग बहुत दिन से पूछ रहे थे कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित समीक्षाधिकारी सहायक समीक्षाधिकारी प्री का रिजल्ट कब तक आएगा। चूँकि इसकी मेंस जो मुख्य परीक्षा है उसकी डेट प्रस्तावित है नवंबर में, तो दोस्तों इसके जो रिजल्ट है बहुत जल्द इसका रिजल्ट आने की सुगबुगाहट तेज हो गई है अचानक से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में। और दोस्तों इसका जो रिजल्ट है वो अक्टूबर में आ सकता है। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं इन खबरों की विस्तार से। आगे बढ़ने से पहले जो नए मित्र हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में ये बेल आइकन है इसको भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी कोई एजुकेशनल वीडियो बनेगा या किसी भी भर्ती या वैकेंसी के संबंध में कोई अपडेट होगा तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप लोग गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल बिल्कुल आपके लिए है। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं व्यायाम प्रशिक्षक की। तो जो व्यायाम प्रशिक्षक और युवा कल्याण अधिकारी की जो परीक्षा हुई थी, तो जैसा कि आयोग ने कहा था कि हम एक दिन बाद जो प्रश्न पत्र है वो वेबसाइट पर अपलोड कर देंगे। तो दोस्तों प्रश्न पत्र के साथ साथ में ही इस बार आयोग ने बहुत जल्द आंसर की भी अपलोड कर दिया है। आप लोग अपने अपने प्रश्न और उत्तर को मिला सकते हैं अपनी ओ एम आर की कार्बन कॉपी के द्वारा कि आपने कितने प्रश्न सही हल किए हैं। दोस्तों कट ऑफ की अगर आप बात करेंगे तो कट ऑफ उतनी ही रहेगी जितनी कि मैंने बताई थी, सामान्य वर्ग के लिए लगभग 120। चूँकि सीटें बहुत कम हैं, हालांकि परीक्षा शुचिता पूर्ण हुई है, पेपर आउट नहीं हुआ है, कोई धांधली नहीं हुई है, और लेकिन सीटें चूँकि बहुत कम हैं और निगेटिव मार्किंग भी बहुत ज़्यादा है, इस वजह से दोस्तों जो ये मेरिट है वो 120 के आसपास है। अगर 120 नंबर हैं आपके तो आप लोग फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दीजिए।
तो दोस्तों, जो फ़िज़िकल के लिए आपके पास लगभग दो से ढाई महीने हैं और दिसंबर में इसका जो फ़िज़िकल है वो दिसंबर या जनवरी में, दिसंबर से लेकर के जनवरी तक जो है आपकी जो शारीरिक परीक्षा होगी, ऐसी चर्चाएँ चल रही हैं। और अब हम लोग देखते हैं कोई दूसरी खबर। दोस्तों, डीएलएड 2017 जैसा कि हमेशा से होता है, नियामक आयोग से जो है कि बीटीसी और डीएलएड इन दोनों का रिजल्ट बहुत लेट में आता है, परीक्षाओं का सेशन बहुत लेट चलता है, हर रिजल्ट के लिए विद्यार्थियों को आंदोलन करता है, तो दोस्तों आंदोलन करना पड़ता है। तो दोस्तों उसी क्रम में ये आज एक जानकारी है जो पेपर में छपी हुई है कि डीएलएड 2017 के 2 लाख प्रशिक्षुओं का प्रथम सेमेस्टर का रिजल्ट घोषित नहीं हो रहा है, और जबकि यह परिणाम अगस्त में जारी करने का ऐलान किया गया था। खफा प्रशिक्षुओं ने परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय का घेराव किया। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि रिजल्ट अगले सप्ताह में हर हाल में जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों का जो रिजल्ट है ये अगले हफ्ते आ जाएगा। तो दोस्तों ये एक अच्छी खबर है। और डीएलएड 2017 प्रथम सेमेस्टर में सबसे अधिक प्रशिक्षु हैं, इन्हीं को ध्यान में रखकर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन इस बार डायट मुख्यालयों पर कराया गया। पिछले माह तक प्रदेश के 12 जिलों से रिजल्ट की प्रति कार्यालय तक नहीं पहुंची थी, इसीलिए अगस्त में रिजल्ट जारी नहीं हो सका। पूर्व सचिव ने रिजल्ट न भेजने वाले डायटों को कड़ा पत्र लिखा था। खैर दोस्तों, जो प्रमुख खबर यही है कि आप लोगों को जो रिजल्ट है वो अगले हफ्ते आ जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये आप लोगों की एक अच्छी खबर है। फिर दोस्तों जो अगली खबर है वो है यूपीटीईटी। यूपीटीईटी में आप लोग जो पूछ रहे थे कि सर इसका नोटिफिकेशन कहाँ है, नोटिफिकेशन कहाँ है, कल भी आप लोग एक वीडियो में पूछ रहे थे, आप लोग नोटिफिकेशन ही ढूंढते रहे और लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया। ये देखिए, इसमें लिखा हुआ कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी यूपीटीईटी 2018 के लिए मंगलवार दोपहर से ऑनलाइन पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहले ही दिन करीब 500 अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। इस बार बीएड को भी प्राथमिक स्कूलों में भर्ती में मौका दिया गया है, इसीलिए रिकॉर्ड आवेदन होने के आसार हैं। परीक्षा 4 नवंबर व रिजल्ट 20 नवंबर को जारी होगा। तो दोस्तों यही एक प्रमुख खबर है कि जो है इसका जो आवेदन शुरू हो गए पहले। और एक खबर और लिखी हुई है कि पहचान में आधार नहीं, तीन विकल्प हैं। क्योंकि उसमें जो आप लोग ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो उसमें जो आईडी के लिए जो मांगा गया है तो उसमें आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं है, इस वजह से लोगों को बहुत सारी समस्याएं हो रही हैं। तो ठीक है दोस्तों, इसके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं, बीएड वाले भी और बीटीसी वाले भी। दोस्तों पूरी जानकारी के लिए आप लोग ये वेबसाइट है यूपी बेसिक एजू बोर्ड तो आर डॉट जी ओ वी, ये वही वेबसाइट है जिसमें टी टी इत्यादि का रिजल्ट परीक्षा नियामक की वेबसाइट है। आप इस पर जाकर के आवेदन शुल्क, पाठ्यक्रम की संरचना, परीक्षा अवधि यानी टी टी के बारे में पूरी जानकारी आपको इस ऑथेंटिक वेबसाइट से मिल जाएगी।
फिर दोस्तों जो अगली खबर है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। इसमें लिखा हुआ है कि यूपी आज के जो पेपर हैं उसमें कई पेपरों में ये बात छपी है कि यूपी पीएससी में आई तेज़ी, महत्वपूर्ण परिणामों परीक्षाओं के परिणाम लंबित रखने को लेकर अभ्यर्थियों के आक्रोश का सामना कर रहे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से अब राहत मिलने वाली है। इस महीने और अक्टूबर में भी परिणाम पर यूपी पीएससी जल्द ही अंतिम निर्णय लेगा। मुख्य सचिव के निर्देशों के क्रियान्वयन में पीसीएस मुख्य परीक्षा 2016, राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2017 का परिणाम भी दिए जाने की सुगबुगाहट तेज हो गई है। तो दोस्तों ये इसमें साफ साफ आप लोग देख रहे हैं कि पीसीएस मुख्य परीक्षा, राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा और RO ARO प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम। तो दोस्तों RO ARO और पीसीएस मुख्य परीक्षा, ये जितनी भी परीक्षाएं हैं इन सबका रिजल्ट अक्टूबर महीने में ही आ सकता है। और इसकी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी के तो अभी आंसर की भी नहीं आई है, लेकिन ऐसी योजना की आंसर की आने के लगभग पंद्रह या बीस दिन बाद ही रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से संबंधित एक खबर थी। फिर दोस्तों अगली जो भर्ती, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि उत्तर प्रदेश में इस समय विभिन्न विभागों में आ, सरकार के निर्देशानुसार भर्तियां कराई जा रही हैं। तो उसी क्रम में ये जानकारी है कि परिवहन निगम बोर्ड बैठक में कई निर्णयों पर मुहर। नवंबर माह से आ रहे नए बस बेड़े के लिए परिवहन निगम प्रबंधन बहुत जल्द तीन हज़ार चार सौ चवालीस भर्तियां करेगा। कारपोरेट सैलरी स्कीम के तहत इक्कीस हज़ार सात सौ उन्नीस स्थायी रोडवेज कर्मियों के लिए करीब तीस लाख का बीमा कवर भी उपलब्ध कराया जाएगा। और दोस्तों इसमें नीचे ये लिखा हुआ है कि इनमें से बारह सौ इकतालीस चालक और बाईस सौ तीन परिचालक, यानी कि ड्राइवर और कंडक्टर, ये इन दोनों पदों पर भर्ती होगी। तो ठीक है दोस्तों, देखते हैं कब तक आती है ये भर्ती। तो ठीक है दोस्तों, ये आज की जो प्रमुख सूचनाएं थी और इसी तरीके की सूचनाएं प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक अवश्य करें और जिन मित्रों ने अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।